नमस्ते आज हमारी बीच हमारी देश के वरिष्ट और प्रस्द कराकार जो कई सन्मानों से सन्मानित है मान्य श्री रावसाग गुरव मौजूद है सर आपका पिये नाम दा वेदा पॉलिज ते दिल से स्वाबत करता है सर हम जानना चाहेंगे कि आपको जब पॉरसकार मिला अखिल भार्द्यकला शिक्षा गौरव पॉरसकार जब मिला तो आपकी मंचा क्या थी? मैं रुसेफ ग्रोव यह भूछ से पॉरसकार मिल गया है मुझे स्टेट आपका पॉरसकार मिल गया है और मेरे गाओं का भी पॉरसकार पॉरसकार मिल रहा है लेकिन यह पॉरसकार मुझे तोड़ा अलग लगा क्योंकि एक क्या कैमपस में जो एक इंटरनेशनल जो तुमारा डिजाइन का जो कॉलेज है और इन लोगों ने अलग धंग से हर साल यह ऐसे पॉरसकार खला तो मुझे लाइस फिलिंग हुए तरह हम सारी स्टूडेंस जाना चाहते हैं कि आज कल फाइनार्स या आर्स और डिजाइनिंग के एक शेत्र में किस तरह की मुश्किले आती है और उनको सुलजाने के लिए हमें क्या करना चाहिए देखार दोनों एक फाइन आर्स और क्या बुले अपने डिजाइन का यह दोनों बात पूरी आहलत है डिजाइन में आज कैसा चल रहा है कि जो बेसिक तुमारा एजुकेशन है क्या टेन टेल जो मालून नहीं है उने के बाद आप डिजाइन जब करते है ना डिजाइन करत प्रणा पास पास गंदा काम करना चाहिए तो आपके एक सिंसेरेटी भी बढ़ जाती है और दूसरा एक अपना वीजिवल भी बढ़ जाता है और तुमारे सोच भी बढ़ जाते है यह तीनों काम फाइन आट कर सकते है और इसमें पर भूद मुस्किली है मैं तो पचास सा सब्सक्राइब करना चाहिए तो डारेक्टी डिजाइन मेरे इसाफ से नहीं होता डिजाइन करने वालों में यह बोल दूना कि पाइन आट का पहला बेसिक पंडामिंटल और बेसिक जो आर्ट का जो है ना वो शीखना चाहिए सब्सक्राइब के दोनों में अलग लगता है सर आपको लगता है कि आजकल की पीडी जो फाइन आट में है तो उससे हमारे देश का भविश्य जो फाइन आट की तरफ है वो बढ़ सकता है तरखी कर सकेगा हां बढ़ सकता है क्यूंकि हम देश्या आर्टिस ने अभी 50 साल पह स्कूल से यानि क्वालिस से रिटार होने के बाद भी वह फिल्ड में काम करता हूं तो क्या है कि हमारे जैसे सिनियर आर्टिस ने कोई ना कोई एक आर्ट का पाउदा लगाना चाहिए और पाउदा लगाए तो आर्ट के स्टूडेंट वहां पे आएगे पंचे आजाएग यह मत चोजना चाहिए कि आर्ट फिल्म में काम करना चाहिए और उसमें जो जितना सोच आप बढ़ाएंगे ना तो आपना देश का वह बढ़िया और अच्छा होगेगा सर आप हम जैसे स्टूडेंट को जो आर्ट और डिजाइनिंग में है तो उनको अपने फिल्म में अच्छे से परफॉर्म करने के लिए किस तरह प्रोचाहिए करोगे स्टूडेंट के बारे में मैं ये बोल दूँगा कि आइसा कुछ नहीं है कि थोड़ा स्टूडेंट को मुझे आइसा लगता है कि मैं जब स्टूडेंट था और आज मैं एक आर्टीस हूं खुद को मैं अभी तक आर्टीस नहीं मानता पच्छा साल में इसमें काम कर रहा ह तो भी मुझे ऐसा लगता है कि आवर भी सीखना है, आवर भी सीखना है, और उसके लिए एक्सप्रिमेंट करना चाहिए, सोचना चाहिए, विज्वल करना चाहिए, यह अभी स्टुडेंट में थोड़ा साथ मुझे खंद लगता है, क्यूंकि सब अभी modern technology आ गई है, तो सब बड़ा ready मिल जाता है सब, तो वो ready में काम करना नहीं चाहिए, तो थोड़ा उसमें devotion देना चाहिए, और sincerity उसमें बहुत डालना चाहिए, तो काम हो जाएगा, और ऐसा है कि observation first और drawing दूसरा, यह दोनों काम करना चाहिए, observation से तुमारे visual बढ़ जाता है, और काम हाथ से काम क करने से तुमारे यह capacity आ जाती है, और वो capacity तुमारे डिजैन में आपको बहुत बढ़िया काम करना चाहिए, तुमारे बहुत बढ़िया लगा, तुमारे मुहाओ की दर का, आर्ट का student, सब मिल गए, और तुमारे प्रोग्राम भी बढ़िया हो गया, और कैसा है कि मैं भी college में था, क्वारे में student भी था और teaching भी करताता, तो student मेरा मिली जाड़ा पसंद है, मैं आटी हूं तो ऐसा नहीं कि बढ़िया काम करना हूं, कोई आये तो एक महल बन जाएगा, तो अच्छा लगता है, तुमारे क्या बस में हो, तुमारे क्या बस में हो, तुमारे क्या बस म